नमस्कार मैं हूँ वज्या और आप देख रहे हैं फिल्मी बीट टीवी पर उतरेगी बॉल्लिवुट की ये मलिकाई हुसन डैंस इंडिया डैंस में हो सकती है करीना कपूर खान की एंट्री इस पर धीरेजधू पर ने किया बड़ा खुलासा क्या है पूरी खबर? आईए आपको बताते हैं टीवी प्रेमियों के लिए खास खबर है खास कर उन दश्कों के लिए जो रियालिटी टीवी शो डैंस इंडिया डैंस के दिवाने हैं और करीना कपूर खान के फैन भी उन्होंने इस खबर को कनफर्म करते हुए बताया कि वो बेबो के साथ काम करने को लेकर कितने एकसाइटिड हैं सोर्सस की माने तो धीरस धूपर ने कहा मैं बहुत एकसाइटिड हूँ और हाँ हमारे साथ एक बहुत खुबसूरा तो स्टनिंग महिला है उनके सामने खड़ा होना और होस्टिंग करना एक अलग अनुखों होगा मैं स्टेज पर उनके सामने खड़ा होने उन्हें देखनी और तमाम चीजों को लेकर बहुत बेताब हूँ वेले से पहले भी खबरे थी कि करीना कपूर खान और सैफ अलिखान को एक और डैस रियलिटी शो नच बली नाइन के लिए अप्रोच किया जा रहा है लेकिन फिर इस टीवी शो के लिए शाहित कपूर और मीरा कपूर का नाम सामने आने लगा जबकि करीना के हाथ लगा ये धमाकेदार टीवी रियालिटी शो और अब लगता है करीना इस टीवी शो में अकेले ही हिस्सा लेंगी करीना कपूर खान के करियर पर नज़र डालें तो बीते साल ही वो फिल्म वीरे दीविडिंग से बॉलिवुड में धमाल मचा चुकी है जबकि हाली में करीना ने अक्षे कुमार के साथ अपनी फिल्म गुड नियूज की शूटिंग पूरी कर ली है इसके अलावा भी करीना के पास काफी फिल्मे हैं इसके अलावा वो जल्दी ईرفान कान के साथ फिल्म अंग्रेजी मीडियम की शूटिंग भी करने वाली है जबकि इसके बाद अगले साल रिलीस होने वाली उनकी एक और बड़ी फिल्म है और वो है धर्मा प्रोडक्शन की फिल्म टक्स जिसमें भी करीना कपूर एक खास अंदाज में नज़राने वाली हैं तो कुल मिलाकर करीना कपूर के पास इन समय काफे फिल्मे हैं इसके अलावा अब वो छोटे परदे पर भी धमाल मचाने की तैयारी में हैं फिलाल करीना से चूड़ी ये बड़ी खबर है जिसे सुनकर उनके फैंस बहुत खुश हो जाएंगे इस वीडियो में फिलाल इतना ही